क्या आपको बहुत सारे पैसे चाहिए? क्या आपको एक फिट बॉडी चाहिए? तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है क्योंकि मेरे को भी चाहिए।
अच्छा।
बट अगर आपको ये जानना है कि कौन सी ऐसी स्किल्स हैं जो आप आज के टाइम पे सीख सकते हो एंड 2024 में अपने सभी गोल्स को क्रश कर सकते हो एंड एक डिसेंट इनकम जनरेट कर सकते हो, तो ये वीडियो आप पूरी देखना। इसमें मैं आपको चौदह ऐसी स्किल्स बताऊंगा जिसमें से आठ डायरेक्टली एग्जीक्यूटेबल है एंड छह ऐसी स्किल्स हैं जो एज एन इंडिविजुअल हर किसी को आनी चाहिए एंड आप उन छह को इन आठ के साथ कंबाइन करोगे तो आपको ईजिली क्लाइंट्स भी मिल जाएंगे एंड अच्छी खासी आप इनकम भी जनरेट कर लोगे।
पैसा ही पैसा होगा।
इसमें काफी सारी स्किल्स ऐसी हैं जो मुझे आती हैं, काफी सारी ऐसी स्किल्स हैं जो मैं प्लान कर रहा हूं इस ईयर एंड तक सीखने का। बट हम इस वीडियो में किसी एक पर्टिकुलर स्किल पे फोकस नहीं करेंगे, रादर एक स्किल स्टैक बनाने पे फोकस करेंगे। उसका रीजन ये है कि काफी सारे लोगों के पास ऑलरेडी स्किल है कोई ना कोई, किसी को वेबसाइट डिजाइनिंग आती है, किसी को कुछ आता है, बट उनको अपनी बात कम्युनिकेट करना नहीं आता, खुद को मार्केट कैसे करना है ये नहीं आता। मैं ओनली फैंस की बात नहीं कर रहा, एंड क्लाइंट्स कैसे ढूंढने हैं ये नहीं आता, एंड यही पर्टिकुलर पार्ट प्रॉब्लम है। तो अगर आपको सिर्फ एक स्किल आती है तो नहीं हो पाएगा। ऑल्सो इसमें कोई डिग्री की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो अगर आप सोलह के हो, सत्रह के हो, ट्वेल्थ में नंबर कमाया, फेल हो गए हो, कोई बात नहीं, जब जागो तब सवेरा। तो नंबर वन पे है AI and data science. AI is the new future. ChatGPT, Midjourney, ये वो फलाना टाइम का डेली नए नए सौ टूल्स आ रहे हैं मार्केट में। And although it is very overwhelming, it's important कि हम समझें कि इंटरनेट एज चेंज हो रही है। आने वाले टाइम में कुछ ऐसी जॉब्स होंगी जो बिल्कुल खत्म हो जाएंगी, बट काफी सारी न्यू जॉब्स भी क्रिएट होंगी। For example AI prompt writer, ChatGPT आ चुका है मार्केट में, बट लोगों को उसको यूज करना नहीं आता है। आपको कुछ स्पेसिफिक प्रॉम्प्ट लिखने होते हैं एक स्पेसिफिक तरह का रिजल्ट निकालने के लिए, एंड अगर आपको वो प्रॉम्प्ट लिखने आ गए तो आप चैट जीपीटी से कुछ भी करवा सकते हो। इस पर्टिकुलर स्किल की डिमांड अभी बहुत है मार्केट में। Next is data science. See, जब भी आप कोई डिसीजन अपने इंट्यूशंस पे लेते हो तो उसके हाई चांसेस होते हैं कि वो गलत हो जाए, बट जब आप डेटा सेट्स के बेसिस पे लेते हो तो मोस्टली वो चीजें करेक्ट होती हैं। Data scientist raw data, complex number, बहुत सारी इंफॉर्मेशन को कंपाइल करते हैं एंड उनको वैल्यूएबल इंसाइट्स में कन्वर्ट करते हैं। इसके बेसिस पे आप प्रिडिक्ट कर सकते हो कि आपको फ्यूचर में कौन से डिसीजन लेने हैं, क्या चीजें आप इनोवेट कर सकते हो, कौन सी नई प्रॉब्लम्स आप सॉल्व कर सकते हो, एंड चीजों के अंदर घुस के आप उनको समझ सकते हो। It's like Sherlock Holmes of data. Next is website designing. अब देखो, वेबसाइट डिजाइनिंग ऐसी चीज है जो सालों से होती आ रही है, बस उसमें design, aesthetic and technologies change हो जाती है। पहले एचटीएमएल पे बनती थी, देन वर्डप्रेस, शॉपिफाई, वेबफ्लो, बहुत सारी चीज अवेलेबल है मार्केट में जिन पे आप बना सकते हो। देन एक रास्ता है कोड के थ्रू, रिएक्ट, जावास्क्रिप्ट, आप उस रास्ते भी जा सकते हो। बट इसमें दो प्रॉब्लम है। पहला कि लोग बहुत डिवाइडेड है। कोड वालों को लगता है सीएमएस वाले बेकार है, सीएमएस वालों को लगता है कोड वाले बेकार है। It all boils down to your project. किसी किसी में वर्डप्रेस, शॉपिफाई का रूट लेना सही रहेगा, आपका काम जल्दी हो जाएगा, टाइम बच जाएगा। किसी किसी में कोड का रूट लेना सही रहेगा, जहां पे आपको कुछ कस्टम बिल्ड करना होगा। बट दोनों में कोई भी बुरा नहीं है, दोनों अपनी अपनी जगह बहुत वैल्यूएबल है। तो आपको जहां से स्टार्ट करना है आप वहां से कर सकते हो। आई वुड रिकमेंड कि आप वर्डप्रेस से स्टार्ट करो, वो थोड़ा ईजी पड़ता है बिगिनर्स के लिए। दूसरी दिक्कत है, लोग बहुत अटैच हो जाते हैं अपने डिजाइन से, जो वो इनिशियली बिल्ड करते हैं उनको लगता है वो बेस्ट है, दुनिया में सबसे अच्छी है, बट काफी टाइम ऐसा नहीं होता। तो आपको दूसरों के पर्सपेक्टिव के लिए खुद को खुला रखना है, अदरवाइज आप ग्रो नहीं कर पाओगे। तीसरा है सेल्स। सेल्स जब हम सुनते हैं ना तो हमारे दिमाग में एक एलआईसी का एजेंट आता है जो आपको कुछ ना कुछ चिपकाना चाह रहा है, या फिर कोई नेटवर्क मार्केटिंग का बंदा है जो आपको बोल रहा है
कल साढ़े नौ बजे यहां पे पहुंच जाना, अगर ज़िंदगी में सच में कुछ बड़ा करना चाहता है।
एंड वो आपको एक बीएमडब्ल्यू दिला देगा। बड़ा सा नहीं है। सेल्स ऐसी चीज है जो आपको लाइफ के हर मोमेंट पे, चाहे प्रोफेशनल हो चाहे पर्सनल हो, आपको काम आएगी। अगर आपको पता है लोगों का दर्द कैसे समझना है, खुद को कैसे पोजीशन करना है कि आप उनसे रेजोनेट कर पाओ एंड उनको एक सोल्यूशन दे पाओ, वो सेल्स है। सेल्स मुंह पे थोपने वाली बात नहीं है, बट एक्चुअली कनेक्शंस बनाना, ट्रस्ट बिल्ड करना एंड अपनी जेन्युइन एंड रिलेटेबल वे में प्रेजेंट करना। अगला है वीडियो एडिटिंग। आज के टाइम पे लोगों का अटेंशन स्पैन इतना कम हो गया कि अगर आपने उनको स्टार्ट के तीन से पांच सेकंड में उनका अटेंशन कैप्चर नहीं करा तो गए। वीडियो एडिटिंग ऐसा सॉस, ऐसा मसाला जो लोगों को रोक के रखता है, उनको हुक्ड रखता है कि भाई तू ये वीडियो देख, इसमें अभी ऐसा कुछ होने वाला है जो तूने एक्सपेक्ट नहीं करा होगा। आज के टाइम पे इतने सारे कंटेंट क्रिएटर है मार्केट में, न्यू न्यू ऐप्स आ रहे हैं, टिकटॉक तो याद ही होगा कि वीडियो एडिटर्स की डिमांड दूर दूर तक कम नहीं होने वाली। बट सिर्फ एडिटिंग इनफ नहीं है, आपको समझना होगा लोगों का डोपामीन कैसे स्पाइक होता है, इमोशंस कैसे इंटीग्रेट करते हैं, एक अच्छी स्टोरी कैसे कम्युनिकेट करते हैं। ये वो चीजें हैं जो आपको बाकियों से अलग बनाएंगी। And video editing is something जिसपे मुझे भी बहुत ज्यादा काम करना है इस साल के एंड तक। अगला है एडिटिंग से रिलेटेड ये कंटेंट क्रिएशन। जैसे मैंने जस्ट अभी आपको बताया कि कंटेंट क्रिएटर बढ़ते जा रहे हैं, सेम उसी के साथ कंज्यूमर्स भी बढ़ते जा रहे हैं। आजकल हर किसी के हाथ में फोन है, पूरा पूरा दिन सोशल मीडिया पे वो लोग स्क्रॉल कर रहे हैं। एंड इस टाइम पे कंटेंट क्रिएशन ऐसी अपॉर्चुनिटी है जो आप थोड़े से एफर्ट डाल के ग्रैब कर सकते हो। एंड इसके एडवांटेजेस बहुत हैं, आप एक डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क बना सकते हो, तगड़े लोगों से कनेक्ट कर सकते हो एंड पैसा पैसा तो बहुत है। अब लोग इसमें बहुत दिक्कत करते हैं कि भाई मेरे पास फोन नहीं है, मेरे पास लैपटॉप नहीं है, मेरे पास लाइट नहीं है, मेरे पास ये नहीं है, वो नहीं है। नहीं, अगर आपके पास आठ मेगापिक्सल का भी कैमरा है तो आप स्टार्ट कर सकते हो। तो ये ऐसी स्किल है जो टाइम के साथ, एग्जीक्यूशन के साथ अच्छी होती है। जितना ज्यादा कंटेंट बनाओगे उतना ज्यादा उसमें बेटर होते जाओगे। पहली वीडियो परफेक्ट नहीं होगी बट एक परफेक्ट स्टोरी की स्टार्ट होगी। अगला है social media marketing, specifically ads. आज के टाइम पे सोशल मीडिया एक गोल्डन टिकट है लोगों का अटेंशन कैप्चर करने का एंड अपने ब्रांड को लोगों तक पहुंचाने का। ऑर्गेनिकली ग्रो करना काफी स्लो हो सकता है एंड यहाँ पर काम आते हैं पेड एड्स। एड्स से आपको काफी हद तक इंस्टेंट एंड डायरेक्ट रिजल्ट मिलते हैं। अब ऐसा नहीं है कि आपने अभी एड्स चलाया, अगले मिनट आप पे सेल्स की बारिश हो रही है, आप पे कचिंग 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 सेल्स आ रही है। It's more like कि आप पैसा देके उन लोगों के सामने जा सकते हो जिनके चांसेस आपके प्रोडक्ट खरीदने के सबसे ज्यादा है। फॉर एग्जाम्पल, आप ई कॉमर्स वेबसाइट बनाते हो तो आप एड्स के थ्रू उन लोगों को टारगेट कर सकते हो जो ढूंढ रहे हैं अभी ई कॉमर्स वेबसाइट बनवाने को, या फिर जिनके ऑफलाइन स्टोर है उनको ऑनलाइन लेके जाना है। It's like a megaphone जिसमें आप बोल रहे हो बट आपकी आवाज सिर्फ कुछ गिने चुने लोगों को सुनाई दे रही है। अभी सारी चीजें इतनी स्ट्रेट एंड सिंपल नहीं है, मैं ये सब कुछ सिंपल लैंग्वेज में आपको बता रहा हूँ बट ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है। अब एड्स एंड वेबसाइट डिजाइनिंग ऐसी चीज है जिसमें मैं अच्छा हूँ तो उसकी वीडियोस मैं यहाँ पर लेकर आऊंगा इसी चैनल पे। मे बी एक पूरी सीरीज हो, थोड़ा सा टाइम लग सकता है, अभी कुछ प्रॉमिस नहीं करूंगा बट यस आएगा। अगला है copy writing. Copy writing and content writing में लोग बहुत कंफ्यूज जाते हैं। देखो in simple words, content writing किसी भी टॉपिक के ऊपर कुछ लिखना हो गया, वहीं कॉपी राइटिंग मतलब उस कंटेंट को इस तरह से लिखना कि आप पढ़ने वाले से डीपली कनेक्ट हो पाओ, उसकी प्रॉब्लम्स को समझते हुए उसे एक सॉल्यूशन which is CTA की तरफ गाइड कर पाओ। मेरे ख्याल से काफी तगड़ी स्किल है एंड एक्चुअली बहुत कम लोगों को आती है। काफी लोग कंटेंट लिखने को ही कॉपी राइटिंग बोलते रहते हैं। मुझे थोड़ी बहुत आती है बट ये भी मेरी इस साल की सीखने की लिस्ट में है। एक छोटा सा डाउट है इसके अराउंड कि चैट जीपीटी से कॉपी राइटिंग की जॉब चली जाएंगी, तो ऐसा नहीं है। चैट जीपीटी आपकी बहुत हेल्प कर सकता है बट चैट जीपीटी उतने डिटेल में अभी इमोशंस नहीं समझ सकता। मे बी फ्यूचर में चली जाए बट अभी के टाइम पे तो कहीं नहीं जाने वाली। इसके बाद है कोडिंग। जो कोडिंग मुझे पर्सनली नहीं आती तो मैं इस पर ज्ञान नहीं दूंगा बट I know कि ये कहीं नहीं जाने वाली एंड इसकी डिमांड बढ़ेगी फ्यूचर में, क्योंकि जितना भी टेक हमारे अराउंड है ना, जैसे मेटा हो गया, एआई, सोशल मीडिया, इन सबके बिल्डिंग ब्लॉक्स कोडिंग है। Do it, learn it, कोई इशू नहीं है। अब ये वो स्किल्स थी जो आप डायरेक्टली जाके सीख सकते हो एंड एग्जीक्यूट कर सकते हो। अब जो मैं चीज़ें बताने वाला हूँ वो बड़ा ध्यान से सुनना एंड वो आपको बहुत काम आएंगी। वो ऐसी स्किल्स हैं जो आप इजीली नहीं सीख पाते, आप टाइम के साथ साथ सीखते हो, बट अगर आपको पता है कि आपको ये सीखना है तो आप सीख सकते हो। एंड इन स्किल्स को अगर आप स्टैक करोगे बाकी की स्किल्स के साथ तो आपको रिजल्ट मिलेंगे। सबसे पहला है पर्सनल ब्रांडिंग। इस पे मैं एक पूरी वीडियो बनाऊंगा, बट शॉर्ट में बता देता हूँ। Basically personal branding is creating a unique value proposition, target audience को समझना बहुत डिटेल में, फिर अपना मैसेज इस तरह से उनके सामने प्रेजेंट करना जिससे आप उनके साथ बहुत ज्यादा कनेक्ट हो सको। When you do this and put it out there in front of people, they trust you, they feel emotionally connected to you. But इसमें आपका ऑथेंटिक रहना एंड खुद को एक हल्के फुल्के अथॉरिटेटिव फिगर पे प्रेजेंट करना बहुत इंपॉर्टेंट। अगला है being able to understand different perspective and human psychology. तो पहले हमेशा ऐसा नहीं होगा कि जो आप सोच रहे हो वो बिल्कुल सही है, सामने वाला बिल्कुल गलत है। लोगों के अलग अलग पर्सपेक्टिव होते हैं, अलग अलग सोचने का तरीका होता है एंड काफी टाइम आप दोनों ही सही होगे। ऐसा होता है कि दो लोग बोल रहे हैं, एक सेम चीज पे ओपिनियन दे रहे हैं, पर एक बंदे को दूसरे वाले को ओपिनियन गलत लग गया, अब वो बहुत इनसिक्योर हो गया यार मेरा ही सही है, ये पागल बना रहा है, ये गलत बता रहा है। बट ऐसा नहीं होता। मे बी उसके सोचने का तरीका अलग है, मे बी उसके थॉट्स ऐसे हैं जो अभी तक आपने सोचे ही ना हो। एंड इसका एडवांटेज ये है, लेट्स से आप किसी भी टॉपिक पर बात करते हो ना एंड आप अपने ओपिनियंस में डालते हो एंड दूसरे के सुनते हो, आपके सामने ऐसे ऐसे पर्सपेक्टिव आते हैं जो आपने अभी सोचे भी नहीं होते एंड काफी टाइम आपको उनसे काफी सारे ऐसे सोल्यूशन मिल जाते हैं जो अभी तक आपके दिमाग में आए भी नहीं थे। Then comes human psychology. ये I feel सबको पता होना चाहिए कि हमारा दिमाग काम कैसे करता है, हम जो चीजें करते हैं क्यों करते हैं, हम सोचते कैसे हैं, हमारे डिसीजन किस हार्मोन पे बेस्ड होते हैं। मैं इसका एक बहुत सॉलिड एग्जांपल देता हूँ आपको। लेट्स से आप और आपका दोस्त बाहर गया, आप बात कर रहे हो किसी टॉपिक पर, किसी प्लान पर, आपने सब कुछ लाइन आउट कर लिया, आप सपने देख रहे हो खूब अमीर बनने के, आप फुली मोटिवेटेड हो कि आज तो मैं दुनिया जीत लूंगा घर पे जाके। देन आप घर पे आते हो, कॉपी को साइड में फेंकते हो एंड कुछ नहीं करते। इट्स बिकॉज जब हम वो बातें करते हैं ना तो हमारा दिमाग एक चीप डोपामिन रिलीज करता है जो हमें उस टाइम के लिए मोटिवेट कर देता है और थोड़े टाइम में खत्म हो जाता है, इसलिए कुछ चेंज नहीं हो पाता। But just knowing this fact कि हाँ हमारा दिमाग इस तरह से काम करता है, आप काफी सारी चीजें इंप्रूव कर सकते हो। जब भी आप वैसा फील करो तो आपको पता होगा कि आपके दिमाग में क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है एंड आप इसको कैसे टैकल कर सकते हो। उसके बाद तीन चीजें सबसे इंपॉर्टेंट, मैं तीनों को कंबाइन कर देता हूं और एक साथ बताता हूं। सबसे पहला है माइंडसेट। ये ऐसी चीज है कि अगर आपका माइंडसेट सही जगह नहीं है तो आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। कुछ लोग चैलेंज देख के मैसेज करते हैं कि भाई मेरे को एक करोड़ कमाना है पर मेरे पास कोई भी स्किल नहीं है, आप बताओ कैसे करूं। तो भाई आपको स्किल सीखनी पड़ेगी पहले। आपको कोई क्यों फालतू में पैसा देगा? ऐसा नहीं होता। बिना कुछ करे, बिना कुछ दिए तुम पैसा किसी से कैसे ले सकते हो? हाँ मतलब किसी को लूट वूट लो तो बात अलग है। एंड काफी सारे ऐसे लोग हैं जो इंटरनेट पर बोलते हैं कि बस आपको पांच मिनट देना है दिन का, दस मिनट देना है दिन का एंड आप पचास हजार कमा लोगे मंथली, ये मेरे पेमेंट स्क्रीनशॉट है, ये वो। भाई मत पड़ना उन चीज़ों में। खैर इस टॉपिक में मैं अलग वीडियो बनाऊंगा, ये बहुत डिटेल टॉपिक है। एंड मैंने एक स्टोरी डाली थी इसके अराउंड, तो काफ़ी सारे लोग ट्रिगर हो गए थे। मैंने मैसेज में देखा भाई अरे तुमको नहीं पता क्यों बोल रहे हो, ठीक है भाई, मान लिया। देखो, आपको एक चीज़ समझनी होगी कि आप जो भी चीज़ इमेजिन कर रहे हो ना, वो सब पॉसिबल है। आपको करोड़ों रुपए कमाने पॉसिबल है। ये मत सोचो कि कमा ही नहीं सकते। जस्ट कि आपको उसके लिए बहुत हार्डवर्क करना पड़ेगा, आपको चीज़ें सीखनी पड़ेंगी, आपको खूब हसल मारना पड़ेगा। कोई शॉर्टकट नहीं है, बट आप कमा सकते हो। दूसरा रैपिड एग्जीक्यूशन। हम लोग बहुत सारे प्लान्स बनाते हैं बट कभी कुछ काम नहीं करते, बहाने देते रहते हैं, ये नहीं है, वो नहीं है, टाइम नहीं है, बट ऐसा कुछ भी नहीं होता। अगर आप चाहो तो आप कर सकते हो चीज़ें। सारी ऐसी अपॉर्चुनिटीज होती हैं जो हमारे सामने से चली जाती हैं एंड then बाद में हमको रिग्रेट होता है, यार उस टाइम पे ये कर लिया होता तो आज मैं भी अमीर होता। एक्शन लेना स्टार्ट करो, सिर्फ आइडियाज से कुछ नहीं होता, आइडियाज बहुत सारे हैं, बट जब तक आप एग्जीक्यूट नहीं करोगे तब तक कुछ भी चेंज नहीं होगा। एंड लास्ट है फिटनेस, एंड आई फील ये सबसे पहला स्टेप है। फिटनेस आपको डिसिप्लिन एंड कंसिस्टेंसी बिल्ड करना सिखाता है, एंड एक बार आपको ये आ गया ना तो आप किसी भी चीज में दिमाग लगाओगे आप उसको फोड़ दोगे। लास्ट एक ईयर जब मैंने जॉब करी तो मेरा बिल्कुल टाइम हट गया था जिम से। मैं पहले बहुत अच्छी फिजिक में था, आप देख सकते हो, यही इसी चैनल पे नीचे वीडियोस होंगी, बट एक साल में बॉडी बहुत ख़राब हो गई है, फैट बहुत बढ़ गया है, बट इस साल मैं फोकस कर रहा हूँ मैं जितना ज़्यादा फिट हो सकूँ इस ईयर एंड तक मैं होऊंगा। That was it. I guess पहली वीडियो के लिए बहुत लंबा हो गया, बट I am sure आपको कुछ ना कुछ वैल्यू मिली होगी इससे। बहुत टाइम बाद वीडियो बनाई है बड़ी, तो कुछ कुछ गलतियां भी हुई होंगी। जैसा भी लगा हो, अच्छा लगा बुरा लगा, मुझे कॉमेंट्स में बताना एक बार। एंड रिमेंबर, जब तक आप उठ के एग्जीक्यूट नहीं करोगे, कोई भी वीडियो, कोई भी कोर्स, कोई भी कंसल्टेशन आपकी हेल्प नहीं कर सकती।